हाई फ्रेंड्स मैं हूँ आर्थी और आपका बहुत स्वागत है आर्थी शील टेक यूटूब चैनल है फ्रेंड्स चैनल से मैंने पहले की वीडियोस में बताया है यह मैंने पेंडेंट बना लिया है और बीच में से इसे धागे को काट लिया है आज हम एक नए डिजाइन यह पत्ता है पत्ते का जो पीछी का सर्फेस है अंदर रखेंगे चिकना सर्फेस है यह हम उपर की साइट रखेंगे इसको ऐसे फोल्ड करेंगे और फिर ऐसी करेंगे इसमें पहले वाले वीडियोस में हमने चुन्नट वाला डेजाइन डाला था इसमें हम ऐसे फोल्ड व कर दो कर दो कर दो भिस Sila से उर और फिर हम इसे या तो बनाते वक्त ही ऐसे घुमा देंगे या फिर एक साथ पत्ते डालने के बाद इस तरह से हम इसको घुमा देंगे ये दिख ये कुछ इस तरह से दिखेंगे लोख उसके बाद फिर हम ने ऐसे गेंदर डालिया अब हम फूलों को इस तरह से डालें देखें इस तरह से देखें फ्रेंट्स यह अब हमने डाल लिया है अब हम इसे धागे में निचे की तर्फ यहां पर डालें इस तरह से अब इसके उपर हम फिर से एक और गेंड डालेंगे अब फिर से हम वही पत्य के डेजाइन जो हमने अभी पहले स्टार्टिंग में डाला था इस तरह से ऐसे फोल्ड करकी हम चाहें तो साथ साथ भी ऐसे कर सकते हैं कोई जरूरी नहीं है कि बनाने के बाद ही हम घुमाएं हम साथ साथ भी घुमा सकते हैं प्रेंड से हमारे पत्ते भी हो गए अब हम इनको भी रागे में डालेंगें अब फ्रेंड से हमारे पास कुछ सफेद फूल भी है उन्हें भी हम इसी तरह से डाल देंगे करते हैं अब हमारे पास कुछ कलिया भी हैं तो हम सुच रहे हैं कि हम उने भी कि इसी तरह से डाल ले इस तरह से बुद्टी में फसाया और डाल ले इस तरह से यह दीव फ्रेंड्स बहुत दोसे तरफ शे भी उसी तरह से डिजाइन बना रहे हैं जैसे हम ने पहले बनाया था आप यहां तक हम ने पंग डाल दिया है, आप गेंड़ डाल रहे हैं, गेंड़ आ के बाद इसमें फिर से हम पत्ते डाल रहे हैं, फ्रेंड्स, यह वीडियो पसंद आय आपको, तो सबस्क्राइब जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब करने के बाद पहला आइकन बटन भी ज़रूर दबाईएगा जिससे कि मेरे जो भी लेटिस्ट अप्लोड्स होंगे उनके नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएंगे यह दिखें यह मैंने डाल दिया और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजेगा और अगर आपके कोई सवाल हों तो आप मुझसे कमन पॉक्स में पूछ सकते हैं मैं पूरी कोशिश करूँगी आपके सवालों को जवाब देने के यह दिखें यह मैंने लगा लिया अब हम इसक अब आप लगा रहे हैं अब आप लगा रहे हैं अब आप देखें कितने सारे कलर हैं आप फ्रेंड्स फिर किसी वीडियो में मिलते हैं जब तक के लिए आप सबको मेरा प्यार भरा नमस्षकार